आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाली है। वो क्यों? क्योंकि हर एक samsung यूज़र को एक problem का फेस करना पड़ता है और वो है samsung का जो boot logo होता है, जो फ़ोन ऑन करते समय जो logo प्रीव्यू होता है वो स्टक हो जाता है, मतलब कि फ्रीज हो जाता है। और जब फ्रीज हो जाता है तो घंटों तक वो आपका फ़ोन ऑन नहीं होता है। आज मैं आप सभी को तीन ऐसे तरीके बताऊंगा, तीन नहीं बल्कि चार तरीका बताऊंगा जिससे कि आप इस problem को fix कर सकते हैं किसी भी samsung फ़ोन के लिए। तो सबसे पहला मेथड जो है वो आप सभी को बहुत ही आसान है और एकदम सिंपल तरीका है। अगर कुछ इस तरीके से आपको logo स्टक हो जाए, फ्रीज हो जाए, तो आप अपने वॉल्यूम डाउन बटन को, पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखे रहिए, जिससे कि आपका फ़ोन रिस्टार्ट हो जाएगा। और हो सकता है बाई चांस किसी किसी के फ़ोन में कि आपका stuck logo वाला fix हो जाए और problem का सॉल्यूशन आपको मिल जाए। लेकिन इतना करने के बाद भी आपका जो logo है वो इसी तरीके से कंटिन्यू बना हुआ है और आपका fix नहीं हो रहा है, तो अब आप क्या कीजिए, आप अपने फ़ोन के वॉल्यूम डाउन बटन को, पावर बटन को और होम बटन को दबाए रखिए, जिससे कि आपका फ़ोन डाउनलोडिंग मोड में चला जाएगा। और डाउनलोडिंग मोड में आपको नहीं प्रवेश करना है, यहीं से वॉल्यूम डाउन बटन को क्लिक करना है, जिससे कि आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाए। अगर यहाँ से आपका फ़ोन रीस्टार्ट होके आपका फ़ोन चालू हो जाता है, मतलब कि आपका stuck logo यहाँ से अगर fix हो जाता है, problem solve हो जाता है, तो तो बहुत बढ़िया है। अगर नहीं होता है तो तीसरा मेथड अप्लाई कर लीजिए। जो तीसरा मेथड है वो है आपको रिकवरी मोड में जाकर अपने फ़ोन को रिब्यूट करना। तो अगर आपका फ़ोन इस तरीके से इस कंडीशन में है, stuck logo में है, तो आपका फ़ोन रिकवरी मोड में जाने में problem क्रिएट करेगा। लेकिन आप टेंशन मत लीजिए, मैं आप सभी को बताता हूं कि कैसे आप रिकवरी मोड में जा सकते हैं और ये मेथड आपको कोई भी नहीं बताएगा। तो सबसे पहले आपको डाउनलोडिंग मोड में प्रवेश करना होगा। तो डाउनलोडिंग मोड में जाने के लिए आपको अपने वॉल्यूम डाउन बटन को, पावर बटन को और होम बटन को, तीनों को एक साथ दबाए रखना है। और दबाने के बाद जब यहाँ पे कैंसिल और कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाए तो यहाँ पे आप वॉल्यूम अप को क्लिक करके कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपका ये फ़ोन डाउनलोडिंग मोड में चला जाएगा। अब यहाँ पे आपका फ़ोन चला गया तो अब आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है। तो स्विच ऑफ करने के लिए जो मेथड का अप्लाई करना है वो है आपका वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन को थोड़ा सा दबा के रख दीजिए, जिससे कि आपका जो फ़ोन है वो स्विच ऑफ हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा फ़ोन ब्लैक हो गया, यानी कि फ़ोन मेरा स्विच ऑफ हो गया। तो स्विच ऑफ होने के बाद अब आपको करना क्या है, अब आपको volume up button, power button और होम बटन, इन तीनों को अगर आप कंटिन्यू प्रेस करे रहिएगा जब तक, तब तक आपका गैलेक्सी का logo ना आ जाए। और आने के बाद आप इन बटन्स को छोड़ दीजिए। अब जो आपका फ़ोन होगा वो रिकवरी मोड में जाकर ओपन होगा। देख सकते हैं रिकवरी मोड में जाने के लिए आपका एक से डेढ़ मिनट टाइम ले सकता है, तो आप आराम से निश्चिंत रहिएगा। जब आपका फ़ोन रिकवरी मोड में आ जाए तब आपको जो करना है वो करना है रिब्यूट टू सिस्टम। अब यहीं पे मैं थोड़ा सा वेट करता हूं आप सभी को, और यहाँ पे मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ। रिकवरी मोड में आप आ गए, अगर इतना करने के बाद भी, मतलब कि रिब्यूट टू सिस्टम करने के बाद भी जब आपका फ़ोन ठीक ना हो, तो अब आपको एक लास्ट ऑप्शन बचता है और वो ऑप्शन आपको हमेशा के लिए ये problem से दूर भगा देगा, और वो है आपका फैक्ट्री रीसेट। मतलब कि आपके फ़ोन को पूरा का पूरा डाटा वाइप करने को। तो यहीं पे आपको रिकवरी मोड के अंदर ही आपका डाटा वाइप करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप अपने फ़ोन का डाटा वाइप कर दीजिएगा, जिससे कि आपको ये problem fix हो जाएगा। मेरे फ़ोन के अंदर रिब्यूट टू सिस्टम करने के बाद ही मेरा जो फ़ोन है वो बिल्कुल fix हो गया, और अब आप देख सकते हैं मेरा फ़ोन ऑन हो चुका है और मेरा कोई भी डाटा लॉस नहीं हुआ है। मेरा problem भी solve हो गया, मेरा फ़ोन भी ठीक है, अच्छे से काम भी कर रहा है। और आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे इस मेहनत के लिए thanks होएगा। तो मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and good bye.